TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूं Rukhsar Shahzad. सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कोरोना केसेस में फिर इजाफा, मस्बत केसेस की शरह छः अशारिया तीस फ़ीसद रिकॉर्ड। ईद के रोज़ मज़ीद चालीस कोरोना मरीज़ फौत। मरीज़ों की मजमूई तादाद नौ लाख अठानवे हज़ार से तजावुज़ कर गई। चमन बॉर्डर दो दिन बंद रहने के बाद खोल दिया गया। चौदह जुलाई को चमन से मुत्तसिल अफगानिस्तान के अहम ज़िला स्पिन बोल्दक पर तालिबान ने कंट्रोल हासिल कर लिया था। पाकिस्तान ने बाब दोस्ती को सील करके सिक्योरिटी की भारी नफरी तैनात कर दी थी। कश्मीर में तरक्की की नई तारीख रकम होने जा रही है। कश्मीर कप्तान का हो चुका। मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान ने कहा कि जाली राजकुमारी बुग़्ज़ इमरान में अंधी हो गई हैं। मोदी के यार की बेटी का कश्मीरी क्यों साथ देंगे। ईद उल अज़हा दूसरे रोज़ भी कुर्बानी की अदायगी जारी। पहले दिन बात ना सुनने वाले और मुंह मांगा मुआवजा मांगने वाले कसाईयों के मिजाज भी नीचे आ गए। शहरी सुन्नत इब्राहिमी अदा करने के बाद दावतें उड़ाने में मसरूफ़। कुर्बानी के भैंसे को गोलियां मारने पर आठ अफराद गिरफ्तार कर लिए गए। एनिमल एक्ट की दिफा समेत मुकदमे में दीगर दफात शामिल की गई हैं। नातजुर्बाकार कसाई की वजह से जानवर भागा।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली, ना स्टिकी, ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
मुल्क भर में एक बार फिर कोरोना केसेस में इजाफा हो रहा है। कोरोना के मस्बत केसेस की शरह छः अशारिया तीस फ़ीसद रिकॉर्ड हुई है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मुल्क भर में एक बार फिर कोरोना केसेस में इजाफा हो रहा है। कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह छः अशारिया तीन सिफर फीसद रिकॉर्ड हुई है। National command and operation centre की जानिब से जारी बयान के मुताबिक गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान मुल्क में कोरोना की तशख़ीस के लिए चौंतीस हज़ार दो सौ सोलह टेस्ट किए गए, जिनमें से दो हज़ार एक सौ अट्ठावन अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। गुज़िश्ता रोज़ इस वबा ने मज़ीद चालीस अफराद की ज़िंदगियों को निगल लिया, जबकि मुस्बत केसेस की शरह छः अशारिया तीन सिफर फीसद रिकॉर्ड हुई है। मुल्क कोरोना मरीजों के हवाले से मुरतब की गई फहरिस्त में तीसवें नंबर पर पहुंच चुका है, जबकि मुस्बत केसेस की शरह छह फीसद से ज़ायद हो गई। National command and operation centre के आदाद शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान कोरोना वायरस के मजीद दो हज़ार एक सौ अट्ठावन केसेस सामने आए हैं। मजीद चालीस अफराद इस मूजी वबा के सामने ज़िंदगी की बाजी हार गए। कोरोना के मजीद आठ सौ पचानवे मरीज शिफायाब हो गए, जबकि मुस्बत केसेस की शरह छह अशारिया तीन सिफर फीसद हो गई। पाकिस्तान भर में कोरोना वायरस के अब तक बाईस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस मरीज़ इंतकाल कर चुके हैं, जबकि इस मूजी वायरस के कुल मरीजों की तादाद नौ लाख अट्ठानवे हज़ार छः सौ नौ हो चुकी है। मुल्क भर में अस्पतालों, करंटीना सेंटर्स, वेंटिलेटर्स और घरों में कोरोना वायरस के बावन हज़ार सात सौ बावन मरीज़ ज़ेर इलाज हैं, जिनमें से दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जबकि नौ लाख बाईस हज़ार नौ सौ उनतीस मरीज़ अब तक इस बीमारी से शिफायाब हो चुके हैं। गुज़िश्ता चौबीस घंटों में मुल्क में कोरोना वायरस के मजीद चौंतीस हज़ार दो सौ सोलह टेस्ट किए गए, जबकि अब तक कुल एक करोड़ पचपन लाख उनसठ हज़ार छः सौ चौरासी कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। पाकिस्तान भर में अब तक कुल दो करोड़ चालीस लाख छियानवे हज़ार पाँच सौ सतासी कोरोना वैक्सीन की खुराकें दी जा चुकी हैं।
पाक अफगान बॉर्डर दो दिन बंद रहने के बाद खोल दिया गया है। दोनों जानिब से हज़ारों शहरी अपने मुल्कों में दाखिल हुए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
पाक अफगान बॉर्डर दो दिन बंद रहने के बाद आज खोल दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक चौदह जुलाई को चमन से मुत्तसिल अफगानिस्तान के अहम ज़िला स्पिन बोल्दक पर तालिबान ने कंट्रोल हासिल कर लिया था और बाब दोस्ती पर अपने झंडे भी लगा दिए थे, जिसके बाद पाकिस्तान की जानिब से बाब दोस्ती को आर्जी तौर पर सील करके सिक्योरिटी की भारी नफरी तैनात कर दी गई थी। लीवीज़ हुक्काम के मुताबिक पाकिस्तान में फंसे अफगान शहरियों की वापसी के लिए बाब दोस्ती के चमन बॉर्डर को दो दिन के बाद आर्जी तौर पर पैदल आमदोरफ्त के लिए खोल दिया गया है। बाब दोस्ती गेट सुबह आठ से दस बजे जबकि शाम चार से छह बजे तक खुला रहेगा। लीवीज़ हुक्काम का कहना है कि पाकिस्तान में दाखिल होने वाले अफराद के लिए बॉर्डर पर कोरोना टेस्ट लाजमी है और सिर्फ कानूनी दस्तावेजात रखने वाले अफराद को सरहद के आर पार जाने की इजाज़त होगी। पाकिस्तान की जानिब से इस इकदाम के बाद अब तक हज़ारों अफगान शहरी इस सहूलत का फ़ायदा उठाते हुए अपने आबाई मुल्क में दाखिल हो चुके हैं, जबकि सरहद पार से भी दर्जनों पाकिस्तानी अपने मुल्क में वापस आए हैं। इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इकदाम किए गए हैं।
मुआविन खुसूसी पंजाब डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ने Twitter पैगाम में कहा कि कश्मीरी भी करप्ट जमातों के चेहरों को मुस्तरद कर देंगे। पूरे मुल्क में माफिया को इबरतनाक शिकस्त मिली। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान ने कहा है कि कश्मीर में तरक्की की नई तारीख रकम होने जा रही है। कश्मीर कप्तान का हो चुका, जाली राजकुमारी बुग़्ज़ इमरान में अंधी हो गई है। मुआविन खुसूसी पंजाब डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ने Twitter पैगाम में कहा है कि कश्मीरी भी करप्ट जमातों के चेहरों को मुस्तरद कर देंगे। पूरे मुल्क में माफिया को इबरतनाक शिकस्त मिली। पच्चीस जुलाई का दिन कश्मीरियों की तकदीर बदलने का दिन है। उन्होंने कहा कि लट्टू पट्टू खानदान की बहरूपिया आएँ बाएँ शाएँ के बजाय आज़ाद कश्मीर में अपनी हुकूमती कारकर्दगी बताएं। जिस नाअहल राजकुमारी का अपना चचा साथ नहीं, उस मोदी के यार की बेटी का कश्मीरी क्यों साथ देंगे।
मुल्क भर में ईद उल अज़हा इंतहाई मजहबी जोश व जज्बे से मनाई जा रही है। कहीं तगड़े बैल गिराए जा रहे हैं तो कहीं भिपरे ऊँटों की कुर्बानी की जा रही है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मुल्क भर में ईद उल अज़हा के दूसरे रोज़ भी सुन्नत इब्राहिमी के सिलसिले में कुर्बानी की अदायगी जारी है। मुल्क भर में ईद उल अज़हा इंतहाई मजहबी जोश व जज्बे से मनाई जा रही है। कहीं तगड़े बैल गिराए जा रहे हैं तो कहीं बिफरे ऊँटों की कुर्बानी की जा रही है। हर साल की तरह पहले दिन बात ना सुनने वाले और मुँह मांगा मुआवजा मांगने वाले कसाईयों के मिजाज भी नीचे आ गए हैं। नमकीन बड़ी ईद पर दावतों के अहतमाम का आगाज़ आज से शुरू है। पहले रोज़ जानवर कुर्बान करने वाले आज मेहमान बनेंगे। वाज़ेह रहे कि मुल्क के मुतअद्दिद बड़े शहरों में बाज़ मकामात पर अब तक जानवरों की आलाइशें न उठाई जा सकी हैं, जिससे ताफ़ुन में इजाफा हो रहा है। कसाई सिद्दीक का कहना था कि गुज़िश्ता सालों की निस्बत इस बार लोगों ने कम कुर्बानी की है। लोग पैसे बचाने के चक्कर में अनाड़ी कसाईयों से काम करवाते हैं, जिससे उनका ही नुकसान होता है।
ऐसे ये है कि थोड़ा सा कम है माल, काम पहले बहुत ज़्यादा था, अभी कम है। लॉकडाउन की वजह से लोग परेशान है। इसकी वजह से जो है ना, जो दो करता था वो एक कर रहा है, जो एक करता है वो हिस्सा डाल देता है गरीब, वो क्या करे, मजबूरी है।
मोहम्मद असलम का कहना था कि महंगाई के बावजूद लोगों ने अपनी हैसियत के मुताबिक अच्छी कुर्बानी की है। इस बार कसाईयों ने मुंह फाड़ कर पैसे मांगे हैं।
देखिए, इस वक्त तो महंगाई इतनी तेज़ है, लेकिन फिर भी लोग लोगों ने अपने कोशिश करी है कि भाई हम अच्छी से अच्छी कुर्बानी करें। बाकी ये है कि बस जिसके नसीब में होता है वो करता है और जिसके नसीब में नहीं होता वो नहीं कर सकता।
मोहम्मद अख्तर का कहना था कि कसाई इस बार बहुत ज़्यादा पैसे मांग रहे हैं।
मुश्किलात ये है कि वह जो असल कसाई है ना काटने वाले, वो पैसे बहुत ज़्यादा मांग रहे हैं, तो उनसे जिसने काम कराना है तो सही काम कराना है तो आपको पैसे देने पड़ेंगे।
कसाई फैसल का कहना था कि इस साल भी वही रेट है जो गुज़िश्ता साल थे।
काटने में ये है कि कि पिछले की तरह है, रेट ज़्यादा कम ऊपर नीचे नहीं हुए, जो पिछले साल थे वही इस साल है।
शहर कायद में कुर्बानी के लिए लाया गया भैंसा बिदक कर भाग गया, जिसमें मुकामी अफराद ने बेकाबू भैंसे पर गोलियां बरसा दी। पुलिस ने फायरिंग करने वाले आठ अफराद को गिरफ्तार कर लिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
शहर कायद में कुर्बानी के लिए लाया गया भैंसा बिदक कर भाग गया, जिस पर मुकामी अफराद ने बेकाबू भैंसे पर गोलियां बरसा दी। पुलिस ने फायरिंग करने वाले आठ अफराद को गिरफ्तार कर लिया। कराची के इलाके स्कीम तैंतीस में गुज़िश्ता रोज़ भैंसे को फायरिंग करने के बाद ज़बह किया गया था। मवेशी के मालिक मोइन रहमान ने नातजुर्बाकार कसाई मंगवाया, जिसकी वजह से जानवर भाग गया। जानवर काबू में न आया तो मालिक ने मुसल्लह साथियों की मदद ली और भैंसे पर शदीद फायरिंग की। क्लाशनकोव, रैपिटर और टीटी के जरिए भैंसे को निशाना बनाया गया और कई मकामात पर उसे रोकने के लिए फायरिंग की गई और टांग पर गोली लगने से भैंसा जख्मी हो गया। पुलिस ने वाक़े का मुकदमा सच्चल थाने में दर्ज करके आठ मुसल्लह अफराद को शनाख्त के बाद गिरफ्तार कर लिया, जबकि बाकी छह अफराद की तलाश जारी है। एनिमल एक्ट की दफा समेत मुकदमे में दीगर दफात भी शामिल की गई हैं। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार अफराद के पास असलहे के लाइसेंस मौजूद हैं।
मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.